Very very good morning to all of you. Hope सब बहुत बहुत शानदार होंगे। सेकंड का वेट करें और लाइक के थ्रू अपनी अपनी प्रेजेंस फटाफट से मार्क कर दें, है ना। लगना चाहिए भाई माहौल बन रहा है ऐसा वाला, ठीक है जी। जल्दी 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 सारे बच्चे अपनी अपनी प्रेजेंस लगा देंगे। ओके गुड गोइंग, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग। I believe सारे बहुत ही बहुत ही बढ़िया हैं। So yes we are live now. Hello everyone, कैसे हैं सब लोग? उम्मीद कर रहा हूं सारे बेहद शानदार और आज की इस एक और सेशन के लिए बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड होंगे। कल हम लोगों ने आपके 10 पेज का टॉपिक बहुत ही ताबड़तोड़ तरीके से विद कंसेप्ट विद एग्जाम्पल और आपको याद कराने के मकसद के साथ पूरा करा। आज एक और तगड़ा टॉपिक जिसको हम कवर कर रहे होंगे, सो that मजा आ रहा हो, है ना। सर स्लॉट 2 आएगा कि नहीं? आएगा जरूर, बस देखना ये है कि बच्चा उसको कितना डिले करके लेके चला जाता है। आएगा जरूर, ये तय है, है ना, क्योंकि कुछ बच्चे तो जेन्युइन है ही ना, उनके लिए तो काम करेंगे ही, बट वही बात है कि उसको कितना डिले करते हैं ये देखने वाली बात होगी। ओके रिपोर्ट है जी, बिफोर इफेक्ट डन है, पता ही नहीं तुम्हें आज क्या है तो कैसे डन कर लिया। चलो एक बार मैं चेक कर लूँ, ऑडियो वीडियो परफेक्ट जा रहा है और आप लोगों ने लाइक के थ्रू अपनी अपनी प्रेजेंस लगाई हो फॉर श्योर, है ना। देन हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे। ओके जी बढ़िया, ऑडियो वीडियो परफेक्ट है, परफेक्ट है, ऑल गुड, ठीक है। तो जितने बच्चे लाइव हैं वो अपनी अपनी प्रेजेंस लगा लें और चलिए माहौल बनाया जाए। चलिए जनाब, चैट सेक्शन को बस ऑफ करेंगे विद अ मिनट। यदि आप चैट नहीं यूज़ कर पा रहे हैं तो सब्सक्राइबर मोड ऑन है और कोई रीज़न नहीं है। कॉपी पेन लेके बैठ जाएं, माहौल लीजिए, है ना। चलो जी, ओके जनाब, चैट सेक्शन को करते हैं ऑफ और आ जाओ शुरू करते हैं कुछ बहुत ही ताबड़तोड़ टॉपिक, बहुत ही ताबड़तोड़, मतलब मज़ा आएगा सीख के, ऐसा वाला, ठीक है। चलिए, तो अभी तक हम लोगों ने क्लासिफिकेशन ऑफ कंपनीज के बारे में सीख लिया, जहां पर मैंने आपको बोला कि भाई 5 कैटेगरी है कंपनी की और आपने पूरा कंसेप्ट दिमाग में सेटअप कर लिया। अब बारी है कि कंपनी क्रिएट होने की बात हो गई। हाँ जी, कंपनी ये होती है, कंपनी की इतनी कैटेगरी है, तो हमें एक बात पता होनी चाहिए, एक ऐसा डॉक्यूमेंट अवेलेबल होता है जिस डॉक्यूमेंट को बेस बना के कोई भी कंपनी रजिस्टर्ड होती है। तो रजिस्ट्रेशन ऑफ कंपनीज ना करते हुए पहले वो डॉक्यूमेंट के बारे में जानेंगे, कौन सा डॉक्यूमेंट है जिसकी वजह से, मतलब वो कंडीशनल डॉक्यूमेंट है। अगर मैं आपको वर्ड देना चाहूँ तो मैं आपको ये कहूँगा कि जिस डॉक्यूमेंट की मैं बात कर रहा हूँ इसको हम लोग क्या कहते हैं, कंडीशनल डॉक्यूमेंट। दैट मीन्स बिना इसके कुछ भी नहीं होना। पहले मेरे साथ लिखिए आप लोग, है ना, कंडीशनल डॉक्यूमेंट।
तो आप सोचिए, संभव था कि मैं रजिस्ट्रेशन ऑफ कंपनी की पहले बात करता, बट नहीं, हमने कहा ना जी ना, उसको होल्ड करते हैं, पहले वो डॉक्यूमेंट चेक करते हैं जो कि एक कंडीशनल डॉक्यूमेंट है। Without this document no company can be incorporated और रजिस्टर्ड। आप इसकी वैल्यू समझो, है ना। कुछ कुछ पॉइंटर बताऊंगा, बहुत ध्यान से सुनना। सबसे पहला, ये जो डॉक्यूमेंट आज डिस्कस करने चल रहे हैं अभी हम लोग, ये कंडीशनल डॉक्यूमेंट है, है ना। एक बात तो ये दिमाग में क्लियर कर लो, कंडीशनल। अब सवाल ये है कि कंडीशन क्या होगी, तो कंडीशन ये है बेसिकली, कैसी कंडीशन है वो भी समझते हैं। ये एक फंडामेंटल कंडीशन है, ठीक है जी। कैसी है? Fundamental condition. That means without this document company का रजिस्ट्रेशन संभव होगा ही नहीं। एक बात तो ये क्लियर हो गई है ना। दूसरे पॉइंट पर चलते हैं। जिस डॉक्यूमेंट की हम लोग बात कर रहे हैं ये एक पब्लिक डॉक्यूमेंट हो जाएगा। कौन सा? पब्लिक डॉक्यूमेंट हो जाएगा। और ये कहां पर मेंशन होगा? Under section 399 of the Companies Act 2013। अब क्योंकि ये पब्लिक डॉक्यूमेंट हो गया है, that means, that means anyone can inspect this document, document by paying a nominal fee. तो कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति एक नॉमिनल फी पे करके इस डॉक्यूमेंट को चेक कर सकता है। अब आपके मन में सवाल आएगा, करना क्यों है चेक? भाई क्वेश्चन तो वैलिड है ना सर। आपने बोला ये डॉक्यूमेंट एक फंडामेंटल कंडीशनल डॉक्यूमेंट है, बिना इस डॉक्यूमेंट के, बिना इस डॉक्यूमेंट के, है ना, बिना इस डॉक्यूमेंट के नो कंपनी, थोड़ा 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 सा लेवल अप कर दूं, मजा आएगा भाई, है ना। ये हम कह सकते हैं इट्स अ चार्टर डॉक्यूमेंट, ठीक है जी। कैसा डॉक्यूमेंट है? चार्टर डॉक्यूमेंट है। आप यहां नीचे पॉइंटर बना लीजिएगा, पॉइंटर बना चलो, मजा आना चाहिए, माहौल बनना चाहिए। तो कंडीशनल डॉक्यूमेंट है, एक चार्टर डॉक्यूमेंट है, बिना इस डॉक्यूमेंट के no company can be incorporated, कोई भी कंपनी रजिस्टर्ड ही नहीं होगी। समझ पा रहे हो? कोई भी कंपनी इनकॉर्पोरेट होगी ही नहीं। बच्चा कहता है जी बाबा ये तो समझ आ रहा है, ठीक है, थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। सवाल ये आया, इन सारे पॉइंटर को देखते हुए मन में एक प्रश्न आता है कि सर आपने सब ठीक बता दिया, बट ये बताओ हम नॉमिनल फी पे करेंगे क्यों और हमें डॉक्यूमेंट इंस्पेक्ट करना क्यों है? उसके पीछे चलते हैं, आ जाओ। अगली हेडिंग यहीं पे बनाओ। दो मेजर रीजन है। जब मैं आपसे बोलता हूं कि कोई चीज है उसको आपको क्रॉस चेक करना चाहिए, समझिए।
मैं हमेशा एक बच्चे से कहता रहा कि बच्चे जब आप एग्जामिनेशन की तरफ बढ़ रहे हैं तो मेक श्योर करें कि आपके हाथ में आपके सिलेबस की जीरोक्स कॉपी हो, जिसको आप क्रॉस चेक करते रहे, मजा आता रहे। जब मैं फ्यूचर से स्लॉट की बात करता हूँ तो मैं इस पर इतना ज़्यादा स्टिक क्यों करता हूँ, जस्ट बिकॉज कि माइंड में बैक एंड में चलता रहे यार ये टॉपिक है, ये टॉपिक पढ़ा है, इसका प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चन लगाया है। सेटअप, सेटअप समझते हो, एक प्रॉपर सेटअप डालना। अब समझिए आप सीए एग्जामिनेशन से डील कर रहे हैं, आपके पास सिलेबस होना चाहिए, आप इस सिलेबस की कॉपी को इंस्पेक्ट कर रहे होते हैं, है ना, ये कर रहे होते हैं inspect by paying the nominal fee, दस बीस रुपए दिए, जीरोक्स निकला है, मौज हो रही है, तो आपने इसके लिए करा। सिमिलरली रीजन क्या है, दो रीजन है, समझिए। सबसे पहला, सबसे पहला जो एक प्रोस्पेक्टिव शेयर होल्डर है, कौन है प्रोस्पेक्टिव शेयर होल्डर, उसको ये जानने में इंटरेस्ट है, उसको ये जानने में इंटरेस्ट है कि भैया जरा बताओ पैसे लगाएंगे तो रिटर्न आएंगे और पैसे लगाएंगे तो क्या रिस्क इन्वॉल्व है। रिपीट आफ्टर मी, मैंने क्या बोला है, एक जो prospective share holder, prospective share holder वो शेयर होल्डर होता है जिसने पैसे लगाए नहीं है, लगाने की सोच रहा है, ठीक है। तो वो दो चीजें जानना चाहता है इस बुक को रीड करके, इस डॉक्यूमेंट को रीड करके वो जानना चाहता है आरओआई क्या है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। दूसरा क्या जानना चाह रहा है, रिस्क क्या इन्वॉल्व है। भाई ये तो जानना ही चाहेगा, ऐसा थोड़ी कि मौज कर लो तुम। दूसरे पॉइंट पर चलते हैं, प्रोस्पेक्टिव शेयर होल्डर की हमने बात की, सेकंड वन। अब जो हमारे आउटसाइडर्स हैं, माहौल ले पा रहे हो तुम, आउटसाइडर या फिर यूं कहें जो क्रेडिटर्स हैं, अब ये भी आपकी कंपनी के उस फंडामेंटल कंडीशनल डॉक्यूमेंट को रीड करना चाहेंगे। आप बोलोगे सर इनको क्यों रीड करना है, ये या तो लोन दे रहे हैं, ये या तो क्रेडिट पे स्टॉक दे रहे हैं, यही तो बात है भाई। आउटसाइडर आपको लोन प्रोवाइड कर रहा है, हाँ या ना, चेक करते चलो, आउटसाइडर आपको लोन प्रोवाइड कर रहा है, क्रेडिटर आपको क्रेडिट पर स्टॉक प्रोवाइड कर रहा है, तो इसको डॉक्यूमेंट क्यों जानना है, लॉजिक पर चलते हैं। इसको इसलिए जानना है सो that ये समझ पाए कि आप, आपकी जो पेइंग कैपेसिटी है वो इतनी है कि आप टाइमली रिटर्न कर देंगे अमाउंट, हाँ या ना। कुछ बात समझ आ रही है? आपके पास पेइंग कैपेसिटी है कि नहीं, कैसे पता चलेगा? जैसे वो आपका फंडामेंटल कंडीशन जो है वो देखेंगे, उसी पॉइंट पर हम समझ जाएंगे कि आपके पास पेइंग कैपेसिटी है या नहीं है। मेरे दोस्त, मैं इस मोमेंट पर बात कर रहा हूं, इस कंडीशनल डॉक्यूमेंट में, इस डॉक्यूमेंट की, this is called memorandum ऑफ एसोसिएशन। तो एक एसोसिएशन, एक माइंड में आपने इमेज बिल्डअप कर ली, अच्छा तो ये ये वाला डॉक्यूमेंट है जिसके बारे में डिस्कशन हो रहा है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। ये वो डॉक्यूमेंट है जो बताता है कंपनी का मोटिव क्या है, ये वो डॉक्यूमेंट है जो बताता है कंपनी के पास कैपिटल कितना कंट्रीब्यूट करने वाली है, ये वो डॉक्यूमेंट है जो बताता है कि जो कंपनी जिसकी हम बात कर रहे हैं वो कितनी लाइबिलिटी बियर कर सकती है, वो डॉक्यूमेंट है जो बताता है कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ पर है, ये वो डॉक्यूमेंट जो कंपनी की लाइबिलिटीज को डिस्क्लोज करता है। दिस इज वाई इसको हम बोलते हैं fundamental conditional document. Chat section में मेरे को एक बार जल्दी से बताइएगा, माइंड में इमेज बिल्डअप हो गई कि जब हम बात करेंगे मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन की तो हम इतने पॉइंट पर बात करेंगे। खूबसूरत है ना, जल्दी जल्दी बता दो, क्या सबने एक बार इमेज बिल्डअप कर ली दिमाग में कि हाँ यार डिस्कशन इस पॉइंट पर जा रहा है, है ना। अभी तो एक व्यू दिया है, जल्दी जल्दी बोलो तो, क्या माइंड मेकअप हो गया कि ये ऐसे चलना है दोस्त? जल्दी से बताइए। ऑल गुड है, बढ़िया। क्योंकि अभी यहाँ तक मामला खत्म थोड़ी होगा, अब तो इसके आगे बढ़ेंगे ना हम लोग, ठीक है ना। हम्म, बढ़िया। यदि आप सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं, तो आपकी लाइक अगर लगी होगी तो बहुत ही बढ़िया। तो ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है, सबको समझ में आ गया है। पब्लिक डॉक्यूमेंट सेक्शन 339 में, 399 में है, कोई भी इसको चेक कर सकता है by paying a nominal fee. दो रीजन है चेक करने, एक प्रोस्पेक्टिव शेयर होल्डर चेक करेगा कि जो पैसा लगा रहा है उस पर रिटर्न आएगा कि नहीं आएगा, ऐसा वाला, ठीक है ना। बहुत जल्दी बोल पाओगे बच्चे, टेंशन बिल्कुल ना लो, बिल्कुल ना लो, बस पढ़ने में मजा आ रहा है। अरे लो, ये भी नहीं आएगा तो काम कैसे चलेगा दोस्त। शुरुआत करते हैं, इसी को फोकस बनाते हुए माइंड में एक इमेज बिल्डअप कर ली। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कि चार्टर है, बिना इसके कोई कंपनी इंकॉर्पोरेट नहीं हो सकती है। पब्लिक डॉक्यूमेंट है, सेक्शन 399 में इसके बारे में बात करी गई है। दो लोग इसको इंस्पेक्ट कर सकते हैं बाय पेइंग नॉमिनल फी। पहला प्रोस्पेक्टिव शेयर होल्डर जो ये जानने में इंटरेस्टेड है जो इन्वेस्टमेंट उसने करा उस पर रिटर्न मिलेगा कि नहीं मिलेगा। दूसरा जो आउटसाइडर क्रिएटर जिसने लोन प्रोवाइड किया फिर क्रेडिट पे स्टॉक प्रोवाइड किया कंपनी को, वो जानने में इंटरेस्टेड है कि पैसा रिटर्न में आएगा कि नहीं आएगा। अब इस इमेज को ध्यान दो, हम यहां पर बात करें टाटा ग्रुप की, बहुत ध्यान से सुनते चलेंगे। जब एक कंपनी बिल्डअप होती है तो कंपनी कितने वर्टिकल में काम करती है इस पर ध्यान दो। मैं सिर्फ आपको इमेज दिखा रहा हूं सो that आप रिलेट कर पाओ कि एमओए जरूरी क्यों है। बहुत ध्यान से, और यहां पर भी ध्यान देना क्योंकि आपने ये टॉपिक रिसेंटली पढ़ा अभी अभी, होल्डिंग कंपनी। तो टाटा सन्स एक होल्डिंग कंपनी है, तो ये सब क्या है, सोचो, कहता अच्छा सब्सिडरी की बात हो रही, और क्या यार। तो टाटा कंपनी के आपने यहाँ पर देखने हैं वर्टिकल्स कि टाटा ग्रुप है ना, ये क्या है जो आप यहाँ देख पा रहे हैं, इनको हम बोलते हैं वर्टिकल्स कि टाटा ग्रुप किन किन ऑर्गेनाइजेशन में और डील कर रहा है। आपको पता लगा IT sector में, स्टील सेक्टर में, automotive, consumer retail, infrastructure, financial services है ना, और फिर defences, tourism and travel, telecom, media, trading and investment. आपको समझ आ गया एक बड़ी पिक्चर। अच्छा ठीक है, तो टाटा ग्रुप इतनी जगहों पे डील कर रहा है। तो टाटा ग्रुप का एक एमओए होगा, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, जहां पर टाटा ग्रुप ने अपना ऑब्जेक्ट बताया होगा। बहुत ध्यान से सुनते चलना, क्या बताया होगा उन्होंने? उन्होंने अपना ऑब्जेक्ट बताया होगा, उद्देश्य, और इसी को हम लोग बोलते हैं ऑब्जेक्ट क्लॉज। ठीक है जी, मामला अभी रुका नहीं है, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। टाटा ग्रुप आपने देख ही लिया, तो अब बारी है कि आप रिलायंस ग्रुप का भी बिजनेस एम्पायर समझ पाओ। ठीक है, जब आप कोई भी चैनल देखते हैं, कोई टीवी शोज देखते हैं, कोई न्यूज़ चैनल देखते हैं, तो आपको समझ आना चाहिए कि भाई वो मीडिया इंडस्ट्री किन के पास है। समझ पा रहे हो? ध्यान दो जरा। स्टोर एंड सर्विसेज जब आप देखते हैं ना, रिलायंस स्मार्ट, जियो स्मार्ट, रिलायंस, ये ये इनके पार्ट में है। इन स्टोर ब्रांड्स इनके पास कौन कौन सी देखो, फिर टेक्सटाइल, रिफाइनिंग एंड पेट्रोलियम, अरे रिलायंस एविएशन, रिलायंस गैस, आता ना सब कुछ। मीडिया नेटवर्क 18, कलर्स, कलर्स चैनल है ना, आगे बढ़ो, केमिस्ट्री, ये ये जो आप देख पा रहे हैं ना, पॉलीमर और डिजिटल सर्विस, डिजिटल सर्विसेज में जियो टीवी आप देख ही पा रहे हो, जियो सावन, ये सब जो चीज़ चल रही हैं। सोल मोटिव बताने का ये है कि आप अपने दिमाग में इमेज बिल्डअप कर पाए कि एक कंपनी जब क्रिएट होती है तो उस कंपनी का सोल मोटिव होता है कि वो अपने जो भी प्रोस्पेक्टिव लोग हैं उनको ये बता सके उसका मोटिव क्या है, उसी वजह से उसको इन्वेस्टमेंट मिल रहे होते हैं। अब मेरे साथ लिखने के लिए तैयार हो जाइए, आइए लिख लिख कर सीखें कि एक्चुअल में हम डिस्कस क्या कर रहे हैं, है ना, मज़ा वहीं जाएगा असली। चलिए जनाब, हेडिंग बनाइए मेरे साथ में अब, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। हाँ जी, समझते हैं जरा मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन एक्चुअल में क्या है। आ जाओ, सबसे पहली बात, section 2 subsection 56 of the Companies Act 2013 में इस बारे में डिस्कस करा गया है। ठीक है जी, कहां पर डिस्कस हुआ है? सेक्शन 2 सबसेक्शन 56। एक बात का विशेष ध्यान रखें कि जो भी रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे मैं आपको Telegram पर प्रोवाइड ही करूंगा, है ना। तो Telegram पे सर्च करेंगे CTC Classes, जहां पर 48,000 से ज्यादा बच्चे हैं, उसी चैनल की मैं बात कर रहा हूं, कोई सेकंड चैनल नहीं। मैं ये क्यों बता रहा हूँ, because मान लीजिए मैं आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस में देना स्टार्ट करा, फिर आपको पता ही नहीं, बाद में आपने चैनल ज्वाइन किया तो आपको ये आइडिया पहले से होना चाहिए। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन कुछ पॉइंटर बनाइए मेरे साथ और आइए लिखिए। सबसे पहले जो आपने पॉइंटर दिमाग में रखना है वो वही है, कौन सा? फंडामेंटल डॉक्यूमेंट, because ये रखेंगे ना तो क्लैरिटी बड़ी ज्यादा होगी। चलिए अब समझते हैं।
ये क्या कहते हैं हम लोग इसको, हम इसको बोलेंगे एमओए। जहां जहां हम एमओए लिखेंगे समझिएगा मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। MOA is the fundamental condition, लिखो जी फंडामेंटल कंडीशन। एमओए क्या है? एक फंडामेंटल कंडीशन है upon which alone, upon which alone, इसी के आधार पर, इसी के आधार पर is allowed to incorporate, incorporate a company. ये बात आपको समझ आ गई कि सिर्फ अकेले, अकेले अलोन, सिर्फ अकेले इस फंडामेंटल कंडीशन के बेस पर कोई भी कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है। बच्चे ने कहा अच्छा ठीक है, ये बात समझ आ गई। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे होगा क्या, इस पॉइंट को समझिए, ये समझ आ गया। अब एक दिमाग में बात लानी है कि सर ये समझ तो आ गया, बट ये जो कंडीशन की बार बार बात आ रही है, क्या कंडीशन होगी भाई, पता तो चले। हमने कहा जी कंडीशन होगी, कंडीशन होगी, बच्चा कहता है वो तो ठीक है बट क्या कंडीशन होगी, समझते हैं। ओके आ जाओ, लिखो मेरे साथ में। It define the power of the company. क्या करेगा ये डॉक्यूमेंट? कंपनी की पावर को डिफाइन करेगा। ओके आगे बढ़े। It not only show the object, ये सिर्फ ऑब्जेक्ट नहीं बताएगा कंपनी इस पर्पस से आ रही है, है ना, ऐसा नहीं होगा। ऑब्जेक्ट ऑफ फॉर्मेशन, ये सिर्फ कंपनी क्यों क्रिएट हो रही है इसका ऑब्जेक्ट ही नहीं बताएगा, but also determine the, but also determines. अब समझिए यहां पर क्या हो रहा है, कंपनी का क्या ऑब्जेक्ट होगा ये बता दिया, तो क्या सिर्फ इतना बता देने भर से काम चल जाएगा? बिल्कुल नहीं। तो सर करना क्या पड़ेगा, ये इंश्योर करेगा कि जो भी पॉसिबल स्कोप है कंपनी उसके अंडर में रह के वर्क कर रही हो। अब आपके मन में सवाल, सर मान लो बियॉन्ड the power चली गई तो नल एंड वॉइड, बात खत्म। जो भी एक्टिविटी कंपनी कर रही होगी beyond the power of the company, वो एक्ट नल एंड वॉइड हो जाएगा। करते हैं, but also determine okay the utmost possible scope, possible scope की बात करी जा रही है of its operation, of its operation, possible scope जो होगा उसके बारे में बात करी जाएगी। कंपनी ऑपरेशन का मतलब चीरफाड़ नहीं है, ऑपरेशन का मतलब यहाँ पर उस एक्टिविटी से है जो कंपनी कर रही होगी, ठीक है जी, उन एक्टिविटीज से जिसमें कंपनी डील कर रही होगी। आगे लिखो, operation beyond which, operation बियॉन्ड विच उसके बाहर है ना, its action can not go, beyond which its action can not go. तो हमने ये बता तो दिया कि भाई साहब इसके बाहर, इस एक्टिविटी के बाहर कंपनी एक्शन नहीं जा सकता। बट मन में सवाल आता है, फिर सवाल क्या है, है ना, मेरे साथ लिखो, क्वेश्चन रेज होता है कि सर ये तो समझ आ गया, कंपनी जो क्रिएट होगी उसके साथ कंडीशन ये है कि वो डॉक्यूमेंट कंपनी की पावर डिकोड करेगा, कंपनी की पावर ये है। हमने कहा ठीक है जी, लेकिन वो सिर्फ ऑब्जेक्ट नहीं बताएगा, वो साथ में क्या बताएगा, वो पॉसिबल स्कोप भी बताएगा कि कंपनी कहां कहां किस ऑपरेशन में डील कर सकती है। बट कंडीशन क्या आई और क्वेश्चन क्या आया कि सर अगर beyond the power, beyond the power of the company अगर ऑपरेशन हुआ, समझना, beyond the power of the company अगर ऑपरेशन हुआ, तो मेरे दोस्त यहां पर दो तरीके से ऑपरेशन हो सकते हैं, समझना बहुत ध्यान से, दो तरीके से ऑपरेशन हो सकते हैं। पहला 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 हम्म, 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 ऐसे लिखूं, हाँ ठीक है, लिखो लिखो लिखो, मजा आएगा आपको, है ना। नहीं इसको नए पेज पे ले लेते हैं, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, हाँ यहाँ लिखो, आपने जहाँ लिखा वहीं लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। Beyond the power, beyond the power में हमने आपसे अभी कहा यहां पर जिस ऑपरेशन की बात करी जा रही है, बियॉन्ड the power में जिस ऑपरेशन की बात करी जा रही है, ये दो तरीके से हो सकता है, ठीक है, ऐसे लेते हैं, ये दो तरीके से हो सकता है, है ना। पहला तरीका क्या है, पहला तरीका है, लिखना मेरे साथ में, beyond the power of the company. पहला तो तरीका है जिस ऑपरेशन की हम लोग बात कर रहे हैं वो कंपनी की पावर के ही बियॉन्ड है। दूसरा, beyond the power of the directors, okay, beyond the power of the directors. दूसरा तरीका ये कहता है कि जो कंपनी की बात हम लोग कर रहे हैं, जिस ऑपरेशन की बात कर रहे हैं, वो act beyond the power of the company नहीं है, वो beyond the power of the directors है। समझिए, अगर एक्ट कंपनी के पावर के बियॉन्ड चला गया तो इस एक्ट को हम लोग अल्ट्रा वायरस एक्ट बोलेंगे, ये आपको मिल जाएगा, ठीक है, अल्ट्रा वायरस एक्ट बोलेंगे। और ये जो अल्ट्रा वायरस एक्ट है, लिखिए, It can not be altered, इसमें कोई भी बदलाव नहीं लाया जा सकता। इधर चलते हैं, अगर beyond the power of the directors हुआ, डायरेक्टर्स के पावर के बियॉन्ड हुआ, तो इसे क्या बोलेंगे? इसको इंट्रा वायरस एक्ट बोलेंगे। ठहर जाओ, इंट्रा वायरस ये कोई वर्ड नहीं है, लेकिन मैं आपको समझने के लिए दिमाग में डाल रहा हूं। Ultra vires beyond the power of the company, intra vires beyond the power नहीं है, under the power of the company है। इंट्रा वायरस एक्ट बोलेंगे। और समझना, ये जो एक्ट है, लिखना यहां पर, it can be altered का मतलब बदलाव ला सकते हैं। It can be altered by passing a special resolution in general meeting. एक मीटिंग बुलाई जाएगी और उसमें एक, एक रेजोल्यूशन पास कर दिया गया, देखो ये होना चाहिए नहीं होना चाहिए, बात खत्म, है ना। थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं, और आगे बढ़ जाते हैं, इसलिए हमने कहा नए पेज पे ले लेते हैं ना इसको, जिससे आप समझ पाओ कि हम डिस्कस क्या कर रहे हैं। That means ये जो कंपनी के पावर के बियॉन्ड गया है, this act can be null and void. अगर कंपनी के पावर के बियॉन्ड चला गया तो उस एक्ट को हम लोग क्या बोलेंगे? Null and void. Chat section में मेरे को जल्दी बताना, ये इमेज भी माइंड में सेटअप हो गई कि हम लोग ने डिस्कस क्या करा अभी। हमने आपसे कहा एक फंडामेंटल कंडीशन है, कंपनी की ये पावर होगी, कंपनी अपनी पावर के अंडर में रह के परफॉर्म करेगी, ऑपरेशन करेगी। फिर एक सवाल आया मन में, सर जो पावर कंपनी की हम डिकोड कर रहे हैं, अगर कंपनी ने उस पावर के बियॉन्ड काम कर दिया तो पावर के बियॉन्ड दो तरीके से काम हो सकता है। एक, कंपनी के नाम से करा गया है, दूसरा डायरेक्टर से करा गया है। अगर beyond the power of the company this act can be null and void and it can not be altered, इसमें बदलाव नहीं लाया जा सकता। But when the act is beyond the power of the director, this act can be altered by passing a special resolution in the general meeting, और ये null and void नहीं होता। हाँ जी, मस्त तरीके से समझ आ रहा है, यही तो चाहिए जीवन में। ऑल गुड है, बहुत सही जा रहे हो, बहुत उन्नति करोगे, है ना, समझ पा रहे हो तुम? तुमको हम अभी एम ओ ए पढ़ा रहे हैं। हाँ बढ़िया, आ जाओ थोड़ा और आगे बढ़ जाते हो, माहौल लेते चलिए क्लास में। अरे भैया ये सेपरेट टॉपिक नहीं है, वो टॉपिक ही अलग है, अल्ट्रा वायरस वो अलग टॉपिक है, ये आपको सिर्फ पावर के ऑपरेशन को समझा रहा हूं, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, हमको एक बात अभी तक क्लियर हो गई, हाँ भाई MOA is a fundamental conditional document. Without MOA no company can be incorporated और रजिस्टर्ड। माइंड सेटअप हो गया, ओके MOA ये होता है। अब बढ़ते हैं अगली हेडिंग की तरफ, लिखना मेरे साथ में, Purpose of MOA. अब पता तो चले कि भाई साहब जिस मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन की आप बात कर रहे हो पर्पस क्या है, है ना। एमओए का पर्पस अलग है। एमओए में एक टॉपिक आता है ऑब्जेक्ट क्लॉज, वो उसका पर्पस बताता है कंपनी का, बट कंपनी का पर्पस नहीं जानना, पहले तो हमें एमओए का पर्पस जानना है। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन क्यों जरूरी है। तो अभी अभी हालांकि मैंने जब आपको इंट्रो में समझाया है ना बोलते हुए कि देखो बेटा ये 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 होता है, बच्चा लाइक अरे गजब बता दिए, तो आधी चीजें मैंने वहां समझा दी, बट फिर भी लेंगे, आ जाओ। सबसे पहले प्रोस्पेक्टिव पर्पस। पहला पर्पस क्या है कि भैया जो लोग प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर्स हैं उनको बता दो कि सब सही जा रहा है। दूसरा, लिखते जरूर है ना मेरे साथ क्योंकि मजा तभी आएगा। ऑब्जेक्ट पर्पस, जो उद्देश्य वगैरह है सब बता दो, देखो देखो ये होगा। तीसरा, dealing with outsiders and creditors, इनको भी बता दो कि भैया देखो हमारी कंपनी है, इसमें ये ये होगा, है ना। Prospective purpose, object purpose and dealing with outsider and creditors. समझते हैं, जैसे हमने बोला प्रोस्पेक्टिव पर्पस, तो यहां पर समझिए, यहां पर होंगे हमारे पास कौन, प्रोस्पेक्टिव शेयर होल्डर्स। अभी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया प्रोस्पेक्टिव शेयर होल्डर कौन है, जो ये जानने में इंटरेस्टेड हैं, जो ये जानने में इंटरेस्टेड हैं भाई ये वो लोग हैं। ये कौन लोग हैं, ये हमारे कंपनी के फ्यूचर इन्वेस्टर हैं। ये पैसा लगाने को रेडी हैं, लेकिन ये हवा में तो नहीं लगाएंगे ना भाई, ये ये तैयार है हम पैसे लगा देंगे, बट ऐसे लगाएंगे नहीं। ये दो चीज़ जानना चाहेंगे। पहला, ये क्या जानना चाहेंगे कि भाई साहब वो आरओआई मिलेगा <laughs> है ना। ये रिटर्न्स के बारे में डिस्कस करेंगे, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है कि नहीं है कंपनी में, बेहतर है कि नहीं है। दूसरा ये क्या जानना चाहेंगे, रिस्क इन्वॉल्व्ड। और ये ये कहां से जानेंगे, जब ये कंपनी का एमओए पढ़ेंगे, कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में एक्चुअली डिस्कस क्या करा गया है। आते हैं अगले पॉइंट पर, ऑब्जेक्ट पर्पस क्या, अब ये डिस्कस करेंगे। समझिए, जब हम ऑब्जेक्ट पर्पस की बात करते हैं तो कुछ पॉइंटर दिमाग में आने चाहिए। जैसे मैं बता रहा हूँ, समझते चलना। सबसे पहले जब हम एमओए की बात करें, सबसे पहली बात ये भाई साहब जरा डिस्कस कर लो कि कंपनी जिसकी हम बात कर रहे हैं वो प्रॉफिट मोटिव के लिए काम करने वाली है या फिर नॉन प्रॉफिट मोटिव के लिए काम करने वाली है, बताना पड़ेगा ना, क्योंकि इसी के पॉइंट को बेस बनाकर जब हम कंपनी का एमओए देखेंगे, हमें देखेंगे ना कि प्रॉफिट मोटिव है तो वो आरओआई दे रही होगी, अगर प्रॉफिट मोटिव नहीं तो आरओआई तो नहीं देने वाली। आपको पता है सेक्शन 8 कंपनी जो नॉन प्रॉफिट कंपनी होती है वो डिविडेंड डिक्लेयर नहीं करती, क्योंकि उसका मोटिव ये थोड़ी कि हम अपने इन्वेस्टर को खुश करें, उसका मोटिव ये जो सोल ऑब्जेक्ट लेके चले थे हम कि हमें सोसाइटी का वेलफेयर करना है, अगर प्रॉफिट होता है तो हम उस पैसे को सोसाइटी के वेलफेयर में वापस से लगाएंगे, है ना। तो पहले तो ये चेक कर लिया गया, थोड़ा आगे बढ़ते आते हैं। ओके, एक पॉइंट ये हो गया, है ना। दूसरे पे चलते हैं, ऑब्जेक्ट पर्पस की मैं बात कर रहा हूं। अगला, अगर मान लीजिए ये कंपनी ऐसी है कि प्रॉफिट मोटिव में है तो कौन से प्रोडक्ट में डील करती है, ऑब्जेक्ट से हमको ये भी पता लग जाएगा। अगला, कौन सी सर्विसेज में डील करती है, ऑब्जेक्ट देखने से हमको ये भी पता लग जाएगा। बच्चा कहता है कैसे पता लगेगा, इधर आओ। अभी जब मैं आपको ये इमेजेस दिखा रहा था तो माइंड में कुछ आ रहा था कि यार IT sector में टीसीएस, टाटा एलेक्सिस, स्टील में टाटा स्टील, ये जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, रिलायंस में इतनी सारी इंडस्ट्रीज, पर्पस क्या है? आप जब कहीं पर पैसे लगाने जाओ तो आप ये जानने में इंटरेस्टेड नहीं होगे कि वो कंपनी किस प्रोडक्ट या फिर किस सर्विस में डील करती है। भाई जब भी तो आप उसमें इन्वेस्ट करने लायक बनोगे। थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं। Dealing with outsider and creditors, अब इनको क्या जानना है इस पर भी बात कर लेते हैं। आइए, आउटसाइडर को मैं यहां पर बैंक डिकोड करूंगा सो that आप और बेहतर समझ पाए, और क्रेडिटर्स को मैं यहां पर क्रेडिट परचेज डिकोड करूंगा जिससे आप और बेहतर समझ पाए। अब ये क्या जानना चाहेंगे, है ना, they both want to know, ये क्या जानना चाहेंगे सोचो। जिसने आपको लोन दिया है, सोचो सिर्फ इतना, इसमें रटने ऐसा कुछ है नहीं। वो क्या जानना चाहेगा, वो जानना चाहेगा सबसे पहला पॉइंट कि भाई जो हमारे कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप हैं, कैसे कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप, उसमें धोखाधड़ी की उम्मीद तो नहीं है, क्या मामला आगे बढ़ जाएगा, कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप चलेंगे नहीं चलेंगे। दूसरा, जो कॉरपोरेट का ऑब्जेक्ट है, है ना, क्या वो वर्कआउट करेगा कि नहीं करेगा। कॉर्पोरेट ऑब्जेक्ट का मतलब वो भी समझते हैं। कॉर्पोरेट ऑब्जेक्ट का मतलब जो लोन दिया है वो रिटर्न हो जाएगा, जो स्टॉक ऑन क्रेडिट दिया है उसकी पेमेंट आ जाएगी? भाई ये तो जानना ही चाहेंगे ना लोग। तो तीन तरह के पर्पस यहाँ पे डिकोड होते हैं। अब थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं। एमओए होता क्या है? Fundamental conditional document. Purpose क्या है? तीन तरह के पर्पज है। प्रोस्पेक्टिव पर्पज है जहां पर शेयर होल्डर को बताना है हमें एज अ डॉक्यूमेंट देके कि कंपनी पैसा लगाने लायक है। ऑब्जेक्ट पर्पज क्या है? कंपनी प्रॉफिट मोटिव में आ रही, नॉन प्रॉफिट मोटिव में आ रही, किस प्रोडक्ट या फिर किस सर्विस में डील करती है। Dealing with outsider creditor, outsider बोले तो जो लोन दे रहा है, बोले तो बैंक, क्रेडिटर बोले तो जो क्रेडिट पे परचेज हमको स्टॉक करा रहा है, हम क्रेडिट पे जहां से परचेज कर रहे हैं। ये दोनों लोग क्या जानना चाहते हैं? हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट है कंपनी के साथ चल जाएगा भैया, पैसा वैसा मिल जाएगा, ऐसा वाला। और दूसरा कॉर्पोरेट ऑब्जेक्ट की लोन रिटर्न हो जाएगा, स्टॉक रेट पे मिल जाएगा। पर्पस समझ आ गया। अगली हेडिंग बनाओ, चलो भाई नेक्स्ट हेडिंग फॉर्म्स ऑफ। अब हम जानेंगे table A B C D E, ठीक है। फॉर्म्स ऑफ मेमोरेंडम, क्लास में याद करके जाना है, सिर्फ पढ़ के नहीं जाना है, तभी तो आप फील ले पाएंगे आप CTC Classes में पढ़ रहे हैं, है ना। बाकी तो फिर वही है। हाँ जी, सीखने तैयार। ओके, टाइप ऑफ कंपनी पढ़ी आपने ना, फाइव कैटेगरी है, उस कैटेगरी में एक टाइप आपने पढ़ा जहां पर हम लिमिटेड और अनलिमिटेड कंपनी की बात करते थे। कौन सी? प्राइवेट पब्लिक ओपीसी नहीं, स्मॉल फॉरेन कंपनी, निधि कंपनी, डॉर्मेंट कंपनी, उसकी बात ही नहीं कर रहा, समझ रहे हो ना तुम मैं किस बारे में बात करूं? लिमिटेड कंपनी और गारंटी कंपनी और अनलिमिटेड कंपनी, दिमाग में रखना। आओ इमेज बिल्डअप करते हैं। अरे मजा आने वाला है भाई, समझते हैं जनाब। कॉलम बना लेना मेरे साथ में। देखो आपके मॉड्यूल में कैसे छपा है हमको फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हाँ मॉड्यूल का पूरा कंटेंट मैं आपको दे रहा हूँ, ये सच बात है। शिट। तो भाई बात ऐसी है, <laughs> सेकंड का वेट करो प्लीज। हम्म, सेशन तो लाइव चल रहा है, बट जनाब बात ऐसी है कि लाइव सेशन चलते चलते आपको मेरी आवाज़ आ रही होगी, डेफिनेटली आ रही होगी, इमेज प्रॉपर विजिबल नहीं होगी बिकॉज इलेक्ट्रिसिटी का एक तगड़ा फॉल्ट आ चुका है जो अपने आप में नेक्स्ट लेवल है। ये भी एक्सपीरियंस है। कहते हैं जनाब control the things which you can control. ठीक है भाई। हम्म हम्म, ओके जनाब, उम्मीद से परे। अभी मुझे आपको फॉर्म ऑफ मेमोरेंडम बताना है, साथ में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने हैं, कंटेंट बताना है। अरे यार बड़ा सारा टॉपिक है यार, ऐसे कैसे मज़ा आएगा। चैट सेक्शन ऑन करते हैं। मैं आपको दिख भी नहीं रहा हूँ, रुको जरा, प्राकृतिक उजाले की तरफ चलते हैं। कृपया करके वेट करें, हम प्राकृतिक उजाले की तरफ जा रहे हैं। एक मिनट ठहरे, क्या मैं आपको दिख रहा हूँ? <laughs> बताना तो भाई, दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं? वाह, अब दिखना शुरू होंगे क्या पता। हम्म, क्या है माहौल। अच्छी बात ये थी कि लिख ही रहे थे, बस चला गया, समझ लो। मैं बोलता हूँ आप लिख लेंगे सच में? अच्छा बोलो बोलो बोलो, हम भी शुरू करें। मैं थोड़ा बहुत विजिबल अभी हो रहा हूँ ना, मैं आपको ड्राफ्ट देता जाऊँ, आप लिख लोगे? मेरे को जल्दी बताना, तो हम समय क्यों लगाएं, शुरू करते हैं ना यार, जल्दी बताओ, लिख सकते हैं क्या? लोकेश ये बहुत अच्छी बात है कि तुम ऑनलाइन मोड में बैठे हो, समझ रहे हो। गलती से तुम ऑफलाइन मोड में होते हैं ना भाई, हालांकि गलती से ही होता क्योंकि रजिस्ट्रेशन नहीं होता तुम्हारा, बट मान लो अगर होते। शुरू करें, मैं आपको ग्रा, ग्राफ बताता जाऊंगा कैसे कैसे करना है, नो वरी नो वरी, हवा में ड्राफ्ट कर दूं। हाँ जी, प्राकृतिक उजाले के बीच। चलो चैट सेक्शन ऑफ करते हैं और आप अपने इंटेलेक्चुअल से, ये देखो कहते सर आप टॉर्च यूज करिए ना, हे परमात्मा टॉर्च से बोर्ड कैसे चलेगा, है ना। सर्वर चल रहा है, कैमरा चल रहा है, लैपटॉप चल रहा है, कंप्यूटर चल रहा है, सारे चल रहे हैं, माइक का सर्वर चल रहा है, सब सब ऑल सेट है, बट वो यूपीएस आवाज कर रहा होगा ना थोड़ा बहुत। <laughs> ओके नहीं आगे बढ़ो, हम आपके साथ ही चुनाव थोड़ी लड़ने जा रहे हैं, बात करते हो। सुनो मेरी बात, आ, तीन कॉलम बनाने हैं, फोकस करो और ड्राफ्ट करो मेरे साथ, ठीक है। तीन कॉलम बनाने हैं। ब्लैंक पेज कहाँ है? अरे ठहरो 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 ठहरो, ब्लैंक पेज, वेट करो वेट करो एक सेकंड, अरे बना लोगे तुम, चिंता मत करो। तीन कॉलम बनाओ, टेबल एक हो गया, एप्लीकेबिलिटी दूसरा हो गया, टाइप ऑफ कंपनी तीसरा हो गया। चलो जल्दी जल्दी बनाओ, एक नेक्स्ट लेवल क्लास लेके चलते हैं। अरे तुम चिंता क्यों करते हो, पढ़ाने की नीयत है तो पढ़ाएंगे ना यार, लाइट थोड़ी रोक पाएगी। ब्लैंक पेज हमारे पास है, चिंता मुक्त बैठो बालक, आ जाओ, तगड़ा माहौल बनाते हैं। चलो तीन कॉलम बनाने हैं दोस्त, क्या पता विजिबिलिटी है, मजा आ जाए भाई। पहला कॉलम बनाना है टेबल का, पहला कॉलम होगा, ठीक है। दूसरा कॉलम बनाइए एप्लीकेबिलिटी का, एप्लीकेबिलिटी मैं तुम्हारे साथ लिख रहा हूं, तुम टेंशन ना लो। और तीसरा कॉलम बनाओ टाइप ऑफ कंपनी का। मैं उम्मीद कर रहा हूं तुमने ये तो कर ही लिया है दोस्त, टाइप ऑफ कंपनी का, ठीक है। ये तीन तरह के कॉलम ऐसे बन गए, अगर दिख रहा हो तो बहुत बढ़िया, नहीं तब भी करना है तुम्हें। अब जहां टेबल लिखी है वहां पे मेरे साथ लिखो, मैं लिख रहा हूं तुम भी लिखो। जहां टेबल लिख रखी ठीक है, उसी नीचे लिखो टेबल ए, फिर एक लाइन छोड़ देना, फिर लिखना टेबल बी, फिर एक लाइन छोड़ देना, टेबल सी, फिर एक लाइन गैप डालो, टेबल डी, फिर एक लाइन का गैप डालो, टेबल ई। अब जो बच्चा नया नया लाइव स्ट्रीम भी आया हो, क्या क्या हो रहा है यहाँ, पढ़ाई हो रही दोस्त, ठीक है। एप्लीकेबिलिटी में राइट का साइन दे दो, राइट का साइन ऐसा सही सही वाला दिख रहा है, उम्मीद कर रहा हूं दिख रहा होगा। राइट का साइन दे दो। अब बढ़ते हैं आगे, टाइप ऑफ कंपनी पर जाओ। टेबल ए के ठीक सामने लिखो company limited by share. Table A के ठीक सामने लिखेंगे company limited by limited by share, table A के ठीक सामने। टेबल बी के सामने जाइए और लिखिए, लिखते रहना स्पीड में, टेबल बी के सामने कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, लेकिन ध्यान रखेंगे नॉट हैविंग शेयर कैपिटल लिख दीजिएगा, नॉट हैविंग शेयर कैपिटल, ठीक है जी। जो नया बच्चा अभी भी लाइव चैट में आया होगा <laughs> चिंता ना करें, पढ़ाई करें। पहला है कंपनी लिमिटेड बाय शेयर, दूसरा है company limited by guarantee but capital word में नॉट लिखिएगा, नॉट हैविंग शेयर कैपिटल। तीसरा टेबल सी की तरफ चलो, टेबल सी की तरफ चलो, धन्यवाद। कंपनी लिख लो, लेकिन अभी नालायक पहले जब तक बोर्ड ऑन होगा लिखो ना, और पता डीजी से बैकअप आएगा तो फिर बैठ जाएगा ये, तुम लिखो अभी, अरे ऑन हो जाएगा, लिखते रहो। लेकिन थर्ड थर्ड टेबल सी लिखो, टेबल सी के सामने कंपनी लिमिटेड बाई गारंटी लिखते रहना। हाँ मैं जाना हूँ इलेक्ट्रिसिटी आ गई, बट तुम लिखो यार, कहाँ जा रहे हो। Company limited by guarantee, table B में लिखा था not having share capital, table C में लिखना हैविंग शेयर कैपिटल, ठीक है, हैविंग शेयर कैपिटल। ये ऑन होने में कुछ समय लेगा ना। टेबल डी लिखो, टेबल डी, टेबल डी में लिखना अनलिमिटेड कंपनी। तुम इससे बोलो लिखते रहो, टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। लिखो अनलिमिटेड कंपनी, Table D not having share capital. मैं तुम्हें याद करा देता हूं, table B not having share capital, table D not having share capital, C और ई में हैविंग शेयर कैपिटल, ठीक है, लिख लो। Unlimited company not having share, not having share capital, unlimited company not having share capital. और टेबल ई में लिख लीजिएगा इसके बाद unlimited company having share capital. Open हो गया, अच्छा हो रहा है, ठीक है। क्या हो गया, स्कैनिंग रिपेयरिंग चल रही है, अब बताओ भला, कर लो तुम, कर लो अपने मन की। Unlimited company having share capital, share capital. तो मेरे भाई मैंने आपसे क्या बोला मैं बताता हूँ, तुम्हारे तरह नोट्स हम बड़ी खूबसूरत बनाते हैं। ये बन गया, इनको करने दो इनकी मन की, हम तुम करते हैं ना। चलो सबसे पहला लिमिटेड बाई शेयर, एक वर्ड ये बना। दूसरा limited by guarantee not having share capital. तीसरा limited by guarantee having share capital. चौथा unlimited company not having share capital. पांचवा unlimited company having share capital. हमने नोट्स बनाई है, तुमने बनाई नहीं, तुम देख लो। समझ आ रहा क्या? बहुत बेसिक कंसेप्ट दे रहा हूं मैं आपको, ये तरीका है। इससे क्या होगा, अब जैसे कोई आपसे बोलेगा जरा बताओ फॉर्म्स ऑफ मेमोरेंडम, you like कि कर देंगे <laughs> क्या ही लोड है। फॉर्म्स ऑफ मेमोरेंडम में कितनी table, table A B C D E. Table A क्या बोलता है, company limited, limited by share. B क्या बोलता है, बी और डी में नॉट हैविंग शेयर कैपिटल है, बी और डी में नॉट हैविंग शेयर कैपिटल है, और सी और ई में हैविंग शेयर कैपिटल है। वाह जी वाह, चैट सेक्शन को ऑन करा जाए, बताना जरा। तो फॉर्म ऑफ मेमोरेंडम याद हो गया तो मैं आगे बढ़ूंगा, उस टॉपिक से नहीं चलूंगा कि दोबारा उसको लिखना शुरू करूं। चैट सेक्शन ऑन है, जल्दी से मुझे बताओ क्या फॉर्म ऑफ मेमोरेंडम याद हो गया है तो मैं आगे बढ़ जाऊं। जल्दी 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 बोलो। Companies Act 2013, हाँ जी, फॉर्म्स ऑफ मेमोरेंडम याद हो गया है क्या, जल्दी बोलिए। बी और डी में नॉट हैविंग शेयर कैपिटल है, ठीक है, ऑल गुड है, जल्दी जल्दी बोलो। बी और डी में नॉट हैविंग शेयर कैपिटल है। आज ही ऑन हो गए, मन तो कर रहा है कि क्या ही बोले। एप्लीकेबिलिटी में सिर्फ टिक लगा दीजिए कि हाँ ये है, टेबल ए में ये, टेबल बी में, सी में, डी में, ई में, बस टेबल डन हो गई ना। अरे यही तो चाहिए दोस्त, रुक जाओ। टेबल वाला काम बहुत तगड़ा था लेकिन वो रह गया ना, कोई दिक्कत नहीं है। Control the things which you can control. हम लोग कंट्रोल क्या कर सकते थे, अपनी पढ़ाई हमने करी <laughs> इनके बस की रोक लेंगे हम लोग को। इतने सारे पेज पढ़ा दिए तुम्हें, तुम देख पा रहे हो। ओके आगे बढ़ो। हाँ जी, मनी मार्केट नहीं हुआ है ना, अभी तो नहीं हो रहा है। चलो आगे बढ़ जाओ, ब्लैंक पेज को साइड करते हैं, इस पेज की आवश्यकता नहीं है। एक ब्लैंक पेज मैंने आपके सामने रख के लिख के दिखा दिया। हाँ भैया देखो ब्लैंक पेज की अपनी ताकत है, इस्तेमाल करना सीखे उसे, ठीक है। रुक जाओ, मुझे समय दो एक सेकंड का। ओके चलो जी चलो, आ जाओ, आगे बढ़ते हैं। प्राकृतिक उजाले को जरा रोका जाए दोस्त, नहीं तो काम कैसे चलेगा। ओके चलो बढ़ जाते हैं अगले पॉइंट पर, है ना। हम्म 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 ऑल गुड है। आ जाओ एक बारी चेक करें, बढ़िया है ना, ठीक है। चलिए तो हम लोग ने अभी अभी पर्पस ऑफ एमओए के बाद अगला टॉपिक जो हमारा है वो है फॉर्म ऑफ मेमोरेंडम, ठीक है जी। फॉर्म ऑफ मेमोरेंडम में मैंने आपसे बोला है table A B C D E, पांच टेबल है। टेबल बी और डी में नॉट हैविंग शेयर कैपिटल है, बी और डी में नॉट हैविंग शेयर कैपिटल है, और टेबल ए सी ई में हैविंग शेयर कैपिटल है। That's it. Depend on the company, guarantee company है या फिर अनलिमिटेड कंपनी है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। अगले पॉइंट पर मेरे साथ चलेंगे और लिखेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इन एमओए। आ जाओ लिखो फटाफट से, important points in memorandum of association. अब जरा चेक करेंगे कि मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है। सर इंपॉर्टेंट पॉइंट का मतलब बहुत क्लियर है। एमओए की हमने बात करी, हमने कहा जी ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है, हम कहा जी ठीक है, बट ऐसे नहीं चलेगा ना। समझो एक ओपीसी कंपनी, बहुत ध्यान से जो बताना चाह रहा हूँ समझना, ठीक है। एक तीन तरह की मेजर कंपनी होती है, एक ओपीसी कंपनी बोले तो वन पर्सन कंपनी, अब वो अपना एमओए देना चाहती है तो एक व्यक्ति की साइन तो चाहिए। एक प्राइवेट कंपनी अपना एमओए देना चाहती है तो कम से कम दो व्यक्ति की साइन चाहिए। एक पब्लिक कंपनी अपना एमओए देना चाहती है तो कम से कम सात व्यक्ति की साइन चाहिए। सर ये कम से कम क्या है? Minimum number of member must be sign on the MOA and it must be in printed format. Sir PDF भेज दें, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो पहला पॉइंट यहीं से शुरू करते हैं, लिखिए, पहला पॉइंट यहीं से शुरू करते हैं, एमओए मस्ट बी प्रिंटेड। सबसे पहला पॉइंट यही है कि एमओए प्रिंटेड फॉर्मेट में होना चाहिए। अगला, MOA must be in डिटेल्ड पैराग्राफ, ये भी सुन लो, ऐसा नहीं कि बस एक स्टेटमेंट बनाया और ताबड़तोड़ करते चले गए, डिटेल चलना चाहिए और साथ में साथ में डिवाइडेड इन पैराग्राफ भी होना चाहिए। मतलब आपको डिटेल भी पूरी देनी है और पैराग्राफ में डिवाइड करके लिखना है, कंपनी का ऑब्जेक्ट ये है, कंपनी का पर्पस ये, सब कुछ डिकोड करना। अगला, MOA must be, MOA must be signed. जब हमने बोला साइंड, अब ये साइन की जब बात आती है तो दिमाग का हाँ होना तो चाहिए, <laughs> signed by members of company, bracket में लिख लें दिमाग में रखने के लिए, मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स, जो मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स हैं उनके द्वारा एमओए को साइन करा ही जाएगा। एग्जाम्पल, वन पर्सन कंपनी हमारे पास अवेलेबल है, प्राइवेट कंपनी हमारे पास अवेलेबल है और पब्लिक कंपनी भी हमारे पास अवेलेबल है। तो प्राइवेट कंपनी में वन पर्सन साइन करेगा, प्राइवेट कंपनी में ओपीसी में वन पर्सन साइन करेगा, प्राइवेट कंपनी में टू पर्सन साइन करेंगे, पब्लिक कंपनी में सेवन पर्सन साइन करेंगे। यहां तक बात ठीक है। अब सिर्फ इतने से बात नहीं बनेगी। इवन आप अगर एक बैंक में अकाउंट भी ओपन कराने जाते हैं ना, तो बैंक वाला आपसे कहता है कि कोई विटनेस है, you like कि अकेले आए थे अकेले जाएंगे, विटनेस को लेके हम क्या ही पाएंगे। यार मारे थप्पड़, विटनेस है कि नहीं इतना बताओ, कहानी सारी मत करो यहाँ पर, समझ आ रहा है? तो अगर आप एक बैंक अकाउंट ओपन कराने जाते हो, बैंक वाला बोलता है जरा विटनेस है बताओ, बैंक अकाउंट तुम्हारा हो सकता है हजार रुपए अकाउंट में, बट वो फिर भी विटनेस की डिमांड कर रहा है कि नियर फ्यूचर जो कॉन्ट्रैक्चुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी तुम नहीं बियर करोगे, तुम्हारा विटनेस बियर करेगा। फिर ले पा रहे हो? तो कंपनी सिर्फ इनसे हो जाएगी। लिखो MOA must be signed by, कौन करेगा? ये तो करेंगे करेंगे, इसके अलावा विटनेस, याद रखें कौन करेगा, विटनेस, साक्ष्य, हाँ भैया है। अब ये कौन है, तो विटनेस कितने लिए जाएंगे वो भी सुन लीजिए। इतने के हिसाब से एक दो सात नहीं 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 नहीं, एटलीस्ट वन विटनेस सिग्नेचर। और याद रखें विटनेस में कभी भी माँ बाप नहीं होते, वो तो हैं ही, तुमको पैदा कर दी, हाँ बेटा तुम हो, <laughs> है ना। चैट सेक्शन में जल्दी से बता दीजिए क्या सभी लोगों को इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्लियर हो गए कि एमओए में ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। जल्दी जल्दी बताओ क्या सभी लोगों को क्लियर हो गए एमओए में ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं? जल्दी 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 बताइए, फिर हम आगे बढ़ जाएं।
क्योंकि अब लास्ट टॉपिक है ना, कंटेंट ऑफ एमओए, ठीक है ना, बहुत ही बढ़िया, यही तो जीवन है, ठीक है। बच्चा लाइव क्लास नहीं लेता है, बड़ा सही लगता है। हम्म, क्या बात, क्या बात, बहुत सही जा रहे हो तुम। चलो ओके, आगे बढ़ जाते हैं जनाब। अरे महाराज यही ठीक है, बस जीवन में यही बढ़िया चल रहा है, हम इसी में खुश हैं, पढ़ा पढ़ा के खुश हैं, बहुत मज़ा आता है। मतलब ये वो काम है ना जिसको करते तो मेरे को ये लगता है कि काम करो, मेरे को लगता है मज़ा आ रहा है, नेक्स्ट लेवल जा रहा है, एक अलग ही दुनिया है ये पढ़ाने वाली, फील गुड फैक्टर है। चलो अगली हेडिंग बनाइए, एमओए समझ लिया क्या होता है, सारी डिटेलिंग हो गई। अब जानना है कि भाई साहब एमओए में हमने बोला ये एक समझना, हमने कहा वाह, हमने कहा ये एक फंडामेंटल, मेंटल नहीं फंडामेंटल कंडीशनल, और साथ में हमने कहा डॉक्यूमेंट है। तो सवाल आया, कोरा कागज कोरा था, कोरा ही रह गया, उहुं, कुछ ना कुछ तो लिखा गया, समझ रहे हो तुम। तो ये जो बात है ना डॉक्यूमेंट है, तो मन में सवाल आया, अच्छा डॉक्यूमेंट है, हाँ डॉक्यूमेंट है, फंडामेंटल है, हाँ बिना इससे कुछ नहीं होगा, कंडीशन भी है, हाँ जी कंडीशन है, हाँ भाई हाँ, हाँ ऐसा वाला कंडीशन तो है। अभी जो डॉक्यूमेंट है इसमें कुछ है कि कोरा कागज खाली पन्ना नहीं है, तो इसके लिए हेडिंग हमें बनानी पड़ेगी। हेडिंग क्या बनानी पड़ेगी, लिखो मेरे साथ में, कंटेंट ऑफ एमओए। पता तो चले कि जिस मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन की हम लोग बात कर रहे हैं क्या कंटेंट अवेलेबल है। देखो मैं आपसे ये बोलूंगा कि कंटेंट जानने के लिए हमें सिर्फ कुछ बेसिक बातें समझनी है और मेरे साथ समझिएगा। सबसे पहले इसमें सेवन क्लॉज हैं, फिर लीजिए क्लास का क्या बोला हमने, सेवन क्लॉज है, सात क्लॉज, सात क्लॉज एमओए में लिखे जाएंगे और इन्हीं को बेस बनाकर हम ये सीखेंगे कि एक्चुअल में एमओए में होता क्या है और एमओए को फंडामेंटल कंडीशनल डॉक्यूमेंट क्यों कहा गया है। मैं चाहता हूं कि आप दिमाग को हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज करने के लिए रेडी हो जाएं।
क्योंकि आप फील लेने वाले हैं कुछ बहुत ही तगड़ी चीज़ का, ठीक है, बहुत तगड़ी चीज़ का, समझिए। देखिए आपको अब मैं जो बताने चल रहा हूँ ना उसको थोड़ा फोकस करिएगा, ठीक है, सो that आप ये चीज़ें समझ पाइए। हम क्लॉज पर जाने से पहले मैं इमेजिन कर रहा हूँ अगर आपने नया पेज नहीं यूज़ करा है, नए पेज पर आइए, जो बताने चल रहा हूँ उसको लिखिए, फिर एक्सप्लेनेशन पे जाएंगे। हम बात कर रहे हैं क्लॉज की। अब समझिए, हम क्लॉज पर जाने से पहले एक बार ये एश्योर कर लें कि हम यहाँ पर एक कंपनी को, बहुत ध्यान से, यहाँ पर एक कंपनी को क्रिएट करने की बात कर रहे हैं, ठीक है जी, कंपनी को क्रिएट करने की बात कर रहे हैं जो बिजनेस ऑपरेशन में आएगी, जो कंपनी बिजनेस करने के लिए आने वाली है मार्केट में, इकोनॉमी में। समझिए, कंपनी को इनकॉर्पोरेट करने की बात कर रहे हैं, क्रिएट करने की बात कर रहे हैं जो बिजनेस ऑपरेशन में आएगी। और हम साथ के साथ ये भी सुनिश्चित करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कंपनी लीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो, है ना, लीगल हो। और हम ये भी कह रहे हैं कि हमें इस कंपनी को इनकॉर्पोरेट बोले तो रजिस्टर करना है, इनकॉर्पोरेट करना है। इसके लिए, इसके लिए इनकॉर्पोरेट करने के लिए हम क्या करेंगे, हम आरओसी बोले तो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी, मैं आरओसी लिख रहा हूं, आप कहीं एक्सप्लेनेशन लिख लीजिएगा क्योंकि स्पेस की कमी की वजह से ऐसा हो रहा है। हम आरओसी के पास जाएंगे और रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास हम क्या करेंगे, हम डॉक्यूमेंट को सबमिट करने की बात करेंगे। समझना, हम डॉक्यूमेंट को सबमिट करने की बात करेंगे और जो हमारा आरओसी है वो हमसे ये कह रहा है कि भाई साहब आप डॉक्यूमेंट सबमिट करने तो आ गए हैं, बट क्या आपके document ministry of corporate affairs, MCA मैंने बोला है, रिलेट करते रहो दोस्त, क्या आपके document ministry of corporate affairs की जो कंडीशन है, की जो कंडीशन है उनको सेटिस्फाई कर रहा है? जो भी डॉक्यूमेंट आप दे रहे हो, क्या आपके document ministry of corporate affairs की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं? तो हम मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स और आरओसी के पास ये बात कह रहे हैं कि साहब हमारा डॉक्यूमेंट ऐसा वैसा डॉक्यूमेंट नहीं है, हमारा डॉक्यूमेंट मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है। हम उसको ये नहीं बता रहे कि एक बार पढ़ तो लो, नहीं, ये सब नहीं कह रहे। हम उनसे कह रहे हैं जो हम आपको डॉक्यूमेंट दे रहे हैं ना इनकॉर्पोरेशन के लिए, ये मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है। ऑन this point जो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी आरओसी वो सेटिस्फाई होगा, कंपनी इनकॉर्पोरेट होगी। सवाल है कि इस एमओए में ऐसा होता क्या है, वो आपको सेवन क्लॉज में बताने चल रहा हूं, ठीक है। सबसे पहला इसमें होता है कंपनी का नाम। अब बस आप ऐसे इमेजिनेशन में डालो, कि अगर आपको एक कंपनी इनकॉर्पोरेट करानी है तो क्या आप कंपनी का नाम बगैर सोचे जाओगे? नहीं ना, एक नाम होगा। आगे बढ़ते हैं, समझ से चलना तो बहुत मजा आएगा। कंपनी का नाम होगा। दूसरे पॉइंट पर कंपनी हवा में तो होगी नहीं, हाँ है ना। कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस होगा तो उसको हम लोग रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज कहते हैं कि हाँ कंपनी का ऑफिस यहाँ पर है। ये हो गया। तीसरे पे चलते हैं। अब कंपनी है तो किसी मोटिव से तो होगी ना, उसको हम लोग ऑब्जेक्ट क्लॉज कहते हैं कि कंपनी प्रॉफिट मोटिव के लिए आई है, नॉन प्रॉफिट मोटिव के लिए आई है, मकसद क्या है। चौथे पॉइंट पर चलते हैं। कंपनी आ ही गई है तो अब हमें यह भी पता लग जाए कि जो कंपनी जिसकी हम बात कर रहे हैं इसकी लायबिलिटी कितनी है, लिमिटेड कंपनी बन रही है या अनलिमिटेड कंपनी बन रही है। तो हम यहाँ पे क्या जाते हैं, लायबिलिटी क्लॉज पर जाते हैं। अच्छा, ये भी क्लियर हो गया। अब हमको ये जानने में इंटरेस्ट होगा कि सर कंपनी जिसकी हम बात कर रहे हैं कैपिटल कंट्रीब्यूशन क्या है, और इसके लिए हमें क्या जानना होगा, इसका कैपिटल क्लॉज जानना होगा। मेरे भाई समझ से चलना, बड़े प्यार से आप सीखने वाले हो। अब हमें इसका कैपिटल क्लॉज जानना होगा। सर कैपिटल क्लॉज भी जान गए। अब अब हमें जानना होगा कि जो इस कंपनी है ये इसके इन्वेस्टर्स कौन है, इसके सब्सक्राइबर्स कौन है, that means ये किससे एसोसिएटेड है। तो हमें क्या जानना होगा, अब हमें इसका एसोसिएशन क्लॉज जानना होगा। जैसे किसी को जॉब मिलती है ना तो एक बार चेक करते हैं कि उसके जो रिज्यूमे बना रखा है उस पर रेफरेंस किसका है। रेफरेंस जितना तगड़ा, जॉब मिलने की प्रोबेबिलिटी उतनी ही ज़्यादा। रेफरेंस जितना ज़्यादा कमज़ोर, जॉब मिलती की, मिलने की प्रोबेबिलिटी उतनी ज़्यादा कमज़ोर। तो एसोसिएशन आपके इन्वेस्टर्स कौन है, सब्सक्राइबर्स कौन है, ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। और आखिर में हमको ये चेक करना होगा कि जिस कंपनी की बात हो रही है, जिस कंपनी की बात करी जा रही है, इसका सक्सेशन क्या है, है ना। आ जाओ, लेकिन ये सिर्फ ओपीसी पे अवेलेबल होगा, ध्यान रखिएगा। इसका सक्सेशन क्या है, सक्सेशन क्या है। तो मेरे भाई सेवन क्लॉज की हम लोग बात करेंगे। एक कंपनी का नाम, आप कंपनी इनकॉर्पोरेट करने का याद रखना, कंपनी रजिस्टर करने जा रहे हो, कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस, स्टेट पता हो बस, एकदम एग्जैक्ट एड्रेस नहीं देना है कि पाँच सौ छत्तीस बटा फलाना, ये सब नहीं। कंपनी का ऑब्जेक्ट प्रॉफिट मोटिव में है, नॉन प्रॉफिट मोटिव में है, कंपनी की लाइबिलिटी लिमिटेड लाइबिलिटी है, अनलिमिटेड लाइबिलिटी है, कंपनी की capital authorise issued subscribe called up paid up unpaid up reserve capital कितनी है, एसोसिएशन क्लॉज, कंपनी के इन्वेस्टर्स कौन है, और साथ के साथ कंपनी, शेट वेट आ सेकेंड, ओके, कंपनी के एसोसिएशन क्लॉज, कंपनी के इन्वेस्टर्स कौन है, कंपनी में सब्सक्राइबर कौन है, ये भी जान लिया। और आखिर में succession clause applicable only for OPC.
अरे बहुत बढ़िया, चैट सेक्शन में एक बार बता देना क्या दिमाग में इमेज बिल्डअप हो गई। ओ भाई <laughs> एमओ में यही तो होना है। अब आपकी कंपनी इनकॉर्पोरेट होने के लिए रेडी है। जल्दी से बताओ क्या सबने दिमाग में सेटअप कर लिया? अच्छा, याद रखें सक्सेशन क्लॉज सिर्फ और सिर्फ ओपीसी में लगेगा, सिर्फ और सिर्फ ओपीसी में। लिख लो यहीं पर, only for one person company, जहां पर नॉमिनी वगैरह के बारे में बताना पड़ता है। हाँ जी, तो ये रहा आपका फंडामेंटल कंडीशन जो कि डॉक्यूमेंट है, उसका कंटेंट क्या है, सेवन क्लॉज हैं। सेवन क्लॉज क्यों जानना जरूरी है? एक कंपनी जब क्रिएट होती है तो बिजनेस ऑपरेशन में आने के लिए, लीगल एक्टिविटी में होने के लिए उसे इनकॉर्पोरेट होना जरूरी है। कंपनी इनकॉर्पोरेट होने के लिए रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास अपने डॉक्यूमेंट लेके जाती है। वो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी चेक करता है कि जो डॉक्यूमेंट आप दे रहे हैं वो ministry of corporate affairs under Companies Act 2013 की सभी कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। और आप उसकी कंडीशन को सेटिस्फाई करने के लिए आप उसे ये नहीं बोलते हैं हम डॉक्यूमेंट लाए हैं, आप सिंपल बोलते हैं हम फंडामेंटल कंडीशनल डॉक्यूमेंट लाए हैं, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन ये रहा, कंपनी क्रिएट होगी क्या, ठीक है ना। ओके ओके रिपोर्ट यहाँ तक। चलिए आइए अब कुछ कुछ पॉइंटर बना लेते हैं और इसको एक्सप्लेनेशन में लॉक करते हैं, ठीक है। कंपनी एक्ट धमाल मचा मचाना भी चाहिए। समझिए जब हम कंपनी एक्ट कर रहे हैं तो इकोनॉमिक्स की चिंता आपको सता रही है अगर <laughs> तो इस बारे में बाद में बात करूंगा। आ जाओ अब एक एक करके लॉक करते हैं, मेरे साथ आइए और हेडिंग बनाइए। आप कितने कितने फोकस्ड हैं इस बात से समझ आता है कि जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं उस उस टॉपिक पर आप स्टिक हैं कि नहीं है, ठीक है। आपके सवाल हो सकते हैं, मैं उसमें डिनाई नहीं करूंगा, बट चलो नेम क्लॉज पे चलते हैं। नेम क्लॉज लिखो मेरे साथ। नेम, जिस नाम की हम बात कर रहे हैं, मस्ट नेम की बात करें, मस्ट स्टेट the name. नाम क्यों जरूरी है? By which company known, name by which company known. मैं आपको एक बात बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, बहुत ध्यान सुनना। आप ना कभी भी किसी भी चीज को सुन रहे हैं तो वहां पर आप कभी भी एक प्री माइंडसेट के साथ कतई ना सुने। मैं क्लास की बात नहीं कर रहा, मैं न्यूज़ चैनल की बात कर रहा हूँ, यूट्यूब पे वीडियोस की बात कर रहा हूँ। प्री माइंडसेट के साथ ना सुने, हाँ हाँ सही कह रहा है, फिर आप जो सुनेंगे आपको सही लगेगा। जैसे प्रेजेंट एरा में इलेक्ट्रॉल बॉन्ड को लेके बड़ा वो मचा है, है ना, कि इस पर्टिकुलर गवर्नमेंट ने ये कर दिया वो कर दिया। आपकी जानकारी के लिए बताता हूँ, इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड जिसकी हम बात आजकल इतनी ज्यादा न्यूज में चल रही है, 2017 में इंट्रोड्यूस हुआ था। कब बोला हमने? 2017 में इंट्रोड्यूस हुआ था, जहां पर जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो electronic bond State Bank of India के थ्रू पैसे को कन्वर्ट करेंगे, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया उन्हें एक बॉन्ड प्रोवाइड करेगा। ये मैं क्यों बता रहा हूं? Because data बहुत सारे मिसमैच कराए जाते हैं, आपको आधी जानकारी दी जाती है और आप उस आधी जानकारी लेके उड़ लेते हैं, फिर आप लोगों को बता रहे होते हैं पता तुमको ये हुआ। <laughs> जैसे यहां पर मैं एक डेटा इनपुट देने वाला हूं नाम को लेके। जब किसी कंपनी में, बहुत ध्यान से सुना, जब किसी कंपनी में, बहुत ध्यान से, जब किसी कंपनी में लिमिटेड, लिमिटेड वर्ड यूज हो जाए, समझ जाइए वो गवर्नमेंट कंपनी है। अभी आपकी किताब में लिखा हो नहीं लिखा हो इस बात से बहुत फर्क नहीं पड़ता, बट यही सत्य है। किसी कंपनी के नाम के एंड पर सिर्फ लिमिटेड वर्ड लिखा है तो वो गवर्नमेंट कंपनी है, उसमें डाउट मत रखना। अब मैं इसको एक्सप्लेनेशन में डाल देता हूँ। किसी कंपनी नाम पे प्राइवेट लिमिटेड लिखा हुआ है तो क्लियर है, जैसे फलाने प्राइवेट लिमिटेड, तो ये भाई साहब प्राइवेट कंपनी है। किसी कंपनी के नाम के एंड पर पब्लिक लिमिटेड लिखा हुआ है तो जैसे हसमुख लाल, रुक जाओ रुक जाओ, एग्जैक्ट एग्जांपल ले लेता हूं ना, life insurance, life insurance corporation limited, private limited नहीं लिखा है, लिमिटेड, तो ये पब्लिक कंपनी ही है। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, कलर बदलते हैं पेन का। सेक्शन 8 कंपनी, इसमें ना प्राइवेट लिमिटेड वर्ड यूज होगा ना पब्लिक लिमिटेड यूज होगा। बच्चा कहता है आए <laughs> तो क्या यूज होगा, आ जाओ, इसमें वर्ड यूज होगा फाउंडेशन, CA Foundation ही फाउंडेशन। इसमें वर्ड यूज होगा trust, institute of chartered accountants of India institute, ये भी सेक्शन 8 कंपनी है। एक बार जाके वापस इसको चेक करेंगे वेबसाइट पर, ये लाइक उड़ी बाबा <laughs> ऐसा है क्या? हाँ जी ऐसा ही है। एसोसिएशन, इनमें ऐसे वर्ड यूज करे जाएंगे, ठीक है। यहीं से एक बात समझनी है, बहुत ध्यान से, यहीं से एक बात समझनी है। जिस क्लॉज की हम लोग बात कर रहे हैं, नेम क्लॉज, समझिए, is बड़े शब्दों में not applicable for section eight company. Section eight company पर एप्लीकेबल नहीं होता। तो सवाल है फिर कैसे चलती कंपनी, उसके पीछे का लॉजिक लो, है ना, उसके पीछे का लॉजिक लो। सेक्शन एट कंपनी रन होती है बाई सीबीडीटी, और इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड जिसकी बात करी जा रही है वो भी सीबीडीटी से ही चलता है। Central board of direct taxes, लिख लीजिए मेरे साथ में, क्या बोला हमने, central board of direct taxes. चलिए, तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपने नेम क्लॉज को लॉक कर दिया। नेम क्लॉज में बेसिकली तीन चीज़ें आपको सीखनी है। यदि किसी कंपनी के नाम के एंड में प्राइवेट लिमिटेड है तो कंपनी प्राइवेट है। यदि किसी कंपनी के नाम के एंड में लिमिटेड या फिर पब्लिक लिमिटेड ऐसा वर्ड लिखा हुआ है, वो कंपनी पब्लिक लिमिटेड कंपनी, साथ के साथ वो गवर्नमेंट कंपनी तो है ही है। तीसरा, सेक्शन एट कंपनी पर नेम क्लॉज एप्लीकेबल नहीं होता। सेक्शन एट कंपनी के नाम के एंड में या पहले प्राइवेट या पब्लिक लिमिटेड वर्ड नहीं यूज होता। क्या यूज होता है? एसोसिएशन यूज हो जाता है, या फिर जैसे इंस्टीट्यूट वाला ये वर्ड यूज हो जाता है, क्लब यूज हो जाता है, है ना। तो वो आपकी सेक्शन एट कंपनी है। सेक्शन एट कंपनी किसके अंडर में रन हो रही होती है? CBDT, central board of direct taxes. तो आपने एक लॉक कर दिया। दूसरे पर चलते हैं जनाब, लिखो लिखो, रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज, आ जाइए लॉक करते हैं। हाँ जी, registered office clause, okay check करो। जब उन्होंने रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज, इसका ये मतलब कतई नहीं है कि the name of the state in which company is situated और इनकॉर्पोरेटेड, है ना, इतना लिख लीजिए बस, बहुत ध्यान से। The name of the state, जिस स्टेट की हम लोग बात कर रहे हैं, कहाँ पे, इन विच, जिस भी कंपनी को हम लेके जा रहे हैं ना, in which company situated and incorporated, इसी के बेसिस पर तो हम बता पाते हैं ना कि कंपनी डोमेस्टिक है या फिर फॉरेन है। कैसे बताओगे? जब आपको पता होगा ना किस स्टेट में कंपनी सिचुएट कर रही है और इनकॉर्पोरेट कर रही है, तो आपके मन में सवाल, कंपनी जहां जहां ऑफिस होगा हर जगह नहीं, on the very first time जब कंपनी इनकॉर्पोरेट हो रही है तो ये बताना जरूरी है। हर मोमेंट पर नहीं कि हम यहाँ ऑफिस खोल रहे हैं आपको बताएं, नहीं जरूरत है भाई। अगला लिखो, ऑब्जेक्ट क्लॉज, क्लास में याद करके खत्म करना है, ठीक है, याद रखना। ऑब्जेक्ट क्लॉज, देखो दो तरह के ऑब्जेक्ट हो सकते हैं, तो कहा जाता है disclose the object of the company during incorporation in MOA. आपको आपकी कंपनी का जो ऑब्जेक्ट है इसको डिस्क्लोज करना पड़ेगा। एमओए में आपको ये बताना पड़ेगा, है ना, कि कंपनी किस पर्पस से क्रिएट कर रहे हो। There are two types of object. First one is very simple, profit motive. अब प्रॉफिट मोटिव में नाम कई होंगे। आजकल अगर आप एक ट्रेंड देख रहे होंगे, यदि नहीं इस पर बात नहीं करूंगा, चलो अभी ध्यान से लिखो, नाम पर गेम हो रहा है, प्रॉफिट मोटिव एक तो ये हो गया। दूसरा क्या है, नॉन प्रॉफिट मोटिव। ट्रेंड से ध्यान आया, मैं इसको लिख लेता हूं, रुक जाओ, इस पर बात करूंगा अभी, इन बिटवीन नहीं बात करूंगा ना, wait for a second please. ठीक है, चलो। तो ऑब्जेक्ट क्लॉज में आपको आपकी कंपनी का ऑब्जेक्ट डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि प्रॉफिट मोटिव के लिए आ रहे हो, नॉन प्रॉफिट मोटिव के लिए आ रहे हो, पर्पस क्या है। प्रॉफिट मोटिव के लिए आ रहे हो, प्राइवेट पब्लिक ओपीसी कुछ भी खोल दो। नॉन प्रॉफिट के लिए आ रहे हो, सिर्फ सेक्शन 8 कंपनी ही अवेलेबल और कोई ऑप्शन नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अब मान लीजिए, मान लेते हैं, मान लेते हैं आपने अपना ऑब्जेक्ट डिस्क्लोज करा, ठीक है, बहुत ध्यान से, आपने ऑब्जेक्ट बता दिया, लेकिन आप हैं नालायक, तो आपने क्या करा, आप उस ऑब्जेक्ट के बियॉन्ड एक्ट कर रहे हैं, समझ रहे हो ना, आप उस ऑब्जेक्ट के बियॉन्ड चले गए हैं कि नहीं नहीं हम तो ऐसे करेंगे जी। तो जो ये एक्ट बियॉन्ड गया है इसी को हम लोग बोलते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ अल्ट्रा वायरस। ठीक है, क्या बोलते हैं, doctrine of ultra vires. Already बता चुका, अगर कंपनी के पावर के बियॉन्ड गया है the act will be null and void. Directors की पावर के बियॉन्ड गया है the act can be rectified, altered by passing a special resolution in general meeting. I believe आप ये समझ गए हैं। हो हो हो, आगे बढ़ते हैं। तीन कर लिए, सात ही हैं, छोटे छोटे हैं, कुछ है नहीं। चौथे पॉइंट चलते हैं, लायबिलिटी क्लॉज। क्या बात है, बहुत मजेदार क्या है लायबिलिटी क्लॉज। मैं आपको बताऊं, ये टॉपिक ना मैं आपको 7-8 मिनट में भी समझा सकता हूं, लेकिन लिखा नहीं सकता। <laughs> और एग्जामिनेशन में सात आठ मिनट की वैल्यू नहीं है, है ही नहीं। Liability clause, there are two types of liability ना। फर्स्ट लिमिटेड, दूसरी अनलिमिटेड। इतना ही तो है तुम्हारी लाइबिलिटी कैसी है, लिमिटेड। हमारी लाइबिलिटी अनलिमिटेड। बच्चा कहता है ऐसे कैसे, अरे तुम्हारी लाइबिलिटी तुम्हारे एक रिजल्ट की, हमारी लाइबिलिटी तुम सबके रिजल्ट की, तो अनलिमिटेड, पता नहीं चल रहा कहाँ कहाँ कौन रिजल्ट दे रहा है, पढ़ भी नहीं रहे, है ना। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, लाइबिलिटी जो तुम मान रहे हो, जान रहे हो, must be disclosed in MOA. Sir ये वाला टॉपिक नहीं पढ़ा है, सर ये वाला काम नहीं हुआ, सर ये वाला टेस्ट नहीं हुआ, सर उसका रिजल्ट नहीं दिया, सर उसका आंसर नहीं दिया, सर लाइव क्लास ली, कमेंट किया नहीं, फीडबैक दिया नहीं, लाइव क्लास में डेली थे नहीं, टेस्ट सारे लिख रहे नहीं, क्या उसको हम रिवाइज कर रहे नहीं, जितने टास्क दिए जा रहे हैं क्या ऑन टाइम परफॉर्म हो रहे हैं नहीं, कैसी लाइबिलिटी, लिमिटेड लाइबिलिटी पे भी फेफड़े हिल जा रहे हैं। और मेरे भाई एक बात बहुत जिम्मेदारी से कह रहा हूं, यदि आप डेली ऑपरेशनल एक्टिविटी का पार्ट है, क्लास लाइव अटेंड हो रही है, टास्क पूरे किए जा रहे हैं, इंस्टीट्यूट में इतना दम हकीकत में नहीं है कि ऐसे बच्चे को फेल कर दें। लेकिन आप एक बार क्रॉस चेक करें क्या ये हो रहा है। लाइबिलिटी मस्ट बी डिस्क्लोज्ड। कौन कौन सी लाइबिलिटी होती है? दो ही लाइबिलिटी होती है। पहला, पहली लाइबिलिटी क्या है? लिमिटेड लाइबिलिटी, जो तुम्हारी अकेले की है, लेकिन नालायकी से फुर्सत हो तब तो इस पर बात हो। और दूसरी अनलिमिटेड लाइबिलिटी, जो तुमने हमारे ऊपर छोड़ रखी है, जिसे लॉ पढ़ा रहे होंगे, सर वो इको का ये नहीं हुआ सर, अब मान लो इको करा रहे होंगे, सर वो अकाउंट का ये वाला नहीं हुआ सर। ये होता है, ये पहली बार थोड़ी है, है ना। बीस पच्चीस छब्बीस अटेम्प्ट हो गए मेरे भाई, ये तो आम बात होगी हमारे लिए। और हम भी कहते हैं बच्चा फोकस कर ले तो मज़ा आ जाए, जो पढ़ रहा है उस पर फोकस कर ले। कमेंट सेक्शन ओपन है, आप उसमें लिख सकते हैं, लेकिन ना चैट में लिखेंगे, पता तो चलना चाहिए हम बहुत अटेंटिव हैं। आ जाओ, चार हो गए, पांचवें पे चल रहे हैं, कैपिटल क्लॉज। हम्म, सबसे पहली बात, कैपिटल कितने तरह की सुनना है, authorise, issued, subscribe, called up, paid up, unpaid up, reserve capital, ये शेयर कैपिटल के पार्ट हैं, है ना। आ जाओ, लेकिन ध्यान रखें जिस कैपिटल क्लॉज की बात करें सबसे पहले जान लीजिए ये एप्लीकेबल नहीं होता, नॉट एप्लीकेबल ऑन। बच्चा कहता आए <laughs> एप्लीकेबल नहीं होता, अरे यार आपने कंपनी पढ़ी ना, company not having share capital, तो जब ये खुद ही कह रही है company not having share capital, बता रहे हैं कि जिस कंपनी में शेयर कैपिटल नहीं होती ऐसी भी कंपनियां होती हैं, तो वहां पे एप्लीकेबल नहीं होता। लेकिन कैपिटल क्लॉज में क्या मेंशन करना होता है, मैं चाहूंगा पूरा लिख दूं, मेरे साथ लिखना। Authorised, issued, subscribed, Called up, paid up, reserve capital, इतनी तरह की कैपिटल होती है। ऑथराइज कैपिटल को रजिस्टर्ड कैपिटल भी कहते हैं, ऑथराइज कैपिटल को रजिस्टर्ड भी कहते हैं और रजिस्टर्ड कैपिटल को नॉमिनल कैपिटल भी कहा जाता है। बहुत ही बढ़िया, पांच पॉइंट हमने लॉक कर दिए, दो और। अच्छा जा रहा है, समय भी ले लिया है, बट बताया बहुत तगड़ा है, मन खुश हो गया। पांच पॉइंट हो गए, अरे जाओ। चलो छठे पॉइंट पर चलते हैं। एसोसिएशन सक्सेशन, यहाँ पे आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन रहा होगा जब मैंने बोला होगा, बहुत सिंपल है लेकिन सुनेंगे ध्यान से तो एक बार में समझ आ जाएगा। एसोसिएशन क्लॉज, मैंने आपसे क्या बोला, आपकी कंपनी किससे एसोसिएटेड है। मैं इसको सिंपल कर देता हूं, आपकी कंपनी के इन्वेस्टर्स कौन है, आपनी कम, आपकी कंपनी के शेयर होल्डर्स कौन है, बस बात खत्म। अभी इससे होगा क्या, बेसिकली आपको ये समझ आ जाएगा सब्सक्रिप्शन क्लॉज क्या लग रहा है। एसोसिएशन क्लॉज को कई बार सब्सक्रिप्शन क्लॉज कह दिया जाता है, जस्ट because कि इन्वेस्टर शेयर होल्डर कौन है पता लग जाए। Shareholder disclose their desire to form a company, ये क्यों होता है वो भी लिखिए। एसोसिएशन क्लॉज में क्या होता है, लिखो जी लिखो। जो शेयर होल्डर्स हैं, बोले तो जो हमारी कंपनी से एसोसिएटेड है, शेयर होल्डर डिस्क्लोज करते हैं their desire, their desire to form a company, कि भाई साहब कंपनी आप हमारे साथ मिलके बनाइए। तो ये भी जिस पॉइंट पर आप बात कर रहे हो ना, इसको भी आपको क्या करना पड़ेगा, ध्यान से सुन लो, छठा पॉइंट है, इसको भी आप अपने मन में नहीं रखेंगे, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इसे भी एम ओ ए में बताना पड़ेगा कि सर वो जो कंपनी है ना हम जिसकी बात कर रहे हैं वो हम अपने शेयर होल्डर के साथ एसोसिएट होकर बना रहे हैं, करना पड़ेगा। और आखिर में सक्सेशन क्लॉज, बहुत सिंपल है, नाम पर मत जाओ काम पर जाओ। सक्सेशन क्लॉज समझते हैं दोस्त। <clears throat> सबसे पहले सबसे जरूरी बात, only applicable on one person company. एक बात समझ जाओ, ये सिर्फ वन पर्सन कंपनी पे होगा। क्यों? अगले अगले पॉइंट चलो। Nominee of the OPC, nominee याद आ रहा है क्या बोला था, यहां पे भी लिख लो याद रहेगा। 120 डेज प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में वो इंडिया में रेसिडेंट रहा हो 120 दिन। आगे बढ़ते हैं। The clause state that who shall be the member of OPC. Succession clause क्या बताता है? This clause state that Who shall be the member of OPC. ईमानदारी से बताओ याद हो गया कि नहीं? सोचो, हमने बात करी भी सक्सेशन क्लॉज की। सक्सेशन क्लॉज, अब इसको वर्ड पिक करो परपीचुअल सक्सेशन से। परपीचुअल सक्सेशन क्या था? कंपनी के नॉर्मल फीचर का पार्ट था, वेयर मेंबर्स में कम, मेंबर्स में गो, मेंबर्स में डाई, मेंबर्स में insolvent, but the company run forever. Perpetual succession था, वहीं से पिक करा गया सक्सेशन क्लॉज। इसमें क्या बोलते हैं कि ओपीसी में कौन व्यक्ति मेंबर रह सकता है, ये हमें सक्सेशन क्लॉज में बताना पड़ेगा। और succession clause is only applicable on OPC. एक पॉइंट और, in case of death of main member of OPC, ये भी आपको बताना पड़ेगा। In case of death of main member of OPC कौन मेंबर रहेगा, ये भी कहां बताएंगे, कहां बताएंगे? सक्सेशन क्लॉज में। अल्टीमेट गया, सेकंड का वेट करो जरा। हे प्रभु, बहुत ही बढ़िया। चैट सेक्शन ऑन करते हैं, एक बार बता देना क्या सभी को सारी बातें समझ आ गई? Please let me know in the chat section, क्या सबको सारी बातें समझ आ गई? मेरे एंड से क्लास बहुत खूबसूरत गई है, इसका फीडबैक आप लोग कमेंट सेक्शन में देंगे, नॉट इन लाइव चैट, ठीक है? कहाँ देंगे? कमेंट सेक्शन में। अभी फिलहाल मुझे चैट सेक्शन बताइए क्या सबको सब बात समझ में आ गई है? जल्दी जल्दी बोलो। वो मैं बात कर रहा था ट्रेंड की। कल हम ऐसे ही कुछ टीम मेंबर बैठे तो डिस्कस हो रहा था कि आजकल सर ट्रेंड क्या चल रहा है, नाम से खेलना। नाम से कैसे खेला रहा है वो बताता हूँ, सुनो बहुत ध्यान से, फिर सेशन को समाप्त करता हूँ, है ना। टास्क आईसीएआई मॉडल को रीड करना है, प्रीवियस ईयर पेपर जितने क्वेश्चन आ रहे हैं एक बार चेक करने हैं Companies Act से। आपने अभी तक जितने टॉपिक पढ़े हैं इनमें से हर अटेम्प्ट में क्वेश्चन आए हैं, एक बार उनको उठाना है, लगाना है, उठाना है, लगाना है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, क्या रिस्पॉन्स है यार, बहुत ही बढ़िया। हाँ पॉल साहब, दिक्कत तो होती है। एक बात और बता दूं, बस कुछ वक्त हम लोग और यहाँ यूट्यूब पर लाइव हो रहे होंगे, उसके बाद हम सेपरेशन में जाएंगे। बट सुनिए ध्यान से, नाम से खिलवाड़ कैसे होता है। आपको भाव करने नहीं, इस पर बहुत डिटेल डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि पब्लिक प्लेटफॉर्म पे है। ड, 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 ड। हाँ चलो शुरू काम की बात। आपको टास्क बताता हूँ। आप प्रीवियस ईयर पेपर पे जाएंगे, प्रीवियस ईयर पेपर जो आईसीएआई के मॉडल में आपके वेबसाइट पे मिलेगा आईसीएआई के, वहाँ पे बिजनेस लॉ वाले सेक्शन में जाके जो प्रीवियस ईयर में लगभग 10 अटेम्प्ट हो चुके हैं, उन 10 अटेम्प्ट में से हर अटेम्प्ट में जितने टॉपिक अभी तक करे हैं क्वेश्चन मिल जाएंगे। पहले आईसीएआई मॉडल से रीड करें, फिर उन क्वेश्चन को सॉल्व जरूर करें, because वहाँ से आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा लॉ के अंदर, और ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। That's all from my side, wish you all the very best and I believe कि आप जो पढ़ रहे हैं उसको कंसिस्टेंसी में पढ़ें, परपीचुअल सक्सेशन के साथ पढ़ें, जिससे आप जो चाहते हैं ना इतना नंबर पाना वो पा पाए। वो एक दिन पढ़ने से नहीं होगा, लेकिन हर दिन पढ़ेंगे तो जरूर होगा। Thank you so much for coming in this live stream watch class till end. मुलाकात होगी जल्दी, तब तक के लिए ख्याल रखें, शानदार रहें, पढ़ते रहें, याद रखें कमिटमेंट इस लेवल का होना चाहिए कि कंडीशन कमिटमेंट को ब्रेक ना कर पाए। चलिए अभी के लिए इतना ही, गुड जॉब।